हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं जग के बारे में। तो जो जग है इसको डिस्कस किस तरीके से कर रहे हैं कि हम इसको ड्रॉ करेंगे CATIA में, और CATIA में इसको ड्रॉ स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे CATIA, CATIA को ओपन कर लेते हैं जब तक CATIA ओपन होगा। अब जो CATIA ओपन हो रहा है, अब मान के चलिए आप पहले किस पार्ट को बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, पहले हम बनाएंगे इस वाले पार्ट को, मतलब जो हमारे ऊपर वाला पार्ट है इसको बनाएंगे, देन हम नीचे काम करेंगे। तो सबसे पहले हम एक सर्कल बनाएंगे 90 डायमीटर का। तो हम यहाँ पर CATIA को ओपन करते हैं। इस CATIA को हम पार्ट को बनाने के लिए स्टार्ट में जाएंगे, देन मैकेनिकल डिजाइन, और उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर wire frame and surface designing. तो वायर फ्रेम सरफेस डिजाइनिंग में जाने के बाद आप किसी भी एक प्लेन को सब सिलेक्ट करिए और जाइए स्केच टूल में। स्केच टूल में जाने के बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इस वाले पार्ट को। अब हम सबसे पहले एक छोटा वाला सर्कल बनाएंगे अंदर वाला, मतलब कि जो ये आप नीचे वाला सरफेस देख सकते हैं इसका नेक। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक बनाएंगे सर्कल और जिसका डायमीटर है 90, मतलब कि 45 रेडियस का। हम क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसका डायमेंशन देंगे 90, देन एंटर। 90 करने के बाद आप इसी प्लेन में यहाँ देखेंगे जब, तो यहाँ पर हमारे ऑब्जेक्ट में दो पॉइंट दिए हुए हैं जिनका बीच का डिस्टेंस है 10। फिर आप यहाँ पर दो पॉइंट बनाइए, क्लिक करने के बाद फर्स्ट पॉइंट और एक पॉइंट बनाइए आप सेकंड पॉइंट। देन आप इन पॉइंटों को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से क्लिक करिए और थर्ड इस एक्सिस को सिलेक्ट करिए और यहाँ से इनको कर दीजिए सिमेट्री। देन इन दोनों पॉइंटों के बीच का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 10, यहाँ से क्लिक करने के बाद इसको कर दीजिए आप 10, देन एंटर। अब आपका जो नीचे वाला वन स्टेप है वो क्लियर हो चुका है। अब हमको बनाना है इस ऊपर वाले पार्ट को। ऊपर वाला जो पार्ट है आप यहाँ देख सकते हैं इसके बीच का डिस्टेंस है 20 और उसके बाद आपको 120 का एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर हम जाएंगे, देन इसको यहाँ से बाहर जाएंगे इसके टूल बार से और इस प्लेन को सिलेक्ट करने के बाद इसमें एक प्लेन लेंगे आप 20 का। तो ऑलरेडी यहाँ 20 ऑफसेट आ रहा है, आप ओके कर देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं आपके पास एक नया प्लेन ड्रॉ हो चुका है। अब इस प्लेन में जाने के बाद आप जाइए स्केचर टूल में और यहाँ से आप ड्रॉ करिए अगेन 120 डायमीटर का सर्कल और यहाँ से आप क्लिक करिए और यहाँ से इसका डायमेंशन दे दीजिए आप 120, एंटर। अब ये जो पार्ट है वो ड्रॉ हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ से ड्रॉ करेंगे इस वाले पार्ट को। इस पार्ट को ड्रॉ करने के लिए आप सबसे पहले देख सकते हैं नॉर्मली एक प्रोफाइल ड्रॉ कर लेते हैं जिसके बीच का एंगल 75 है, रेडियस इसका 10 है और ये सिमेट्री है। तो फिर से मैं जाता हूँ CATIA में। CATIA में जाने के बाद हम एक प्रोफाइल नॉर्मली ड्रॉ कर लेंगे। फर्स्ट पॉइंट दिया, सेकेंड पॉइंट और यहाँ से नॉर्मली ड्रैग करने के बाद यहाँ और यहाँ से आपने इसको क्लिक कर दिया।
देन इस पार्ट को ड्रॉ करने के बाद आप इस पार्ट में इस पे और इसको लगा दीजिए आप टेंजेंट, टेंजेंसी में कर दीजिए ताकि ये पार्ट हमारा ड्रैग हो जाए। उसके बाद आप ये फर्स्ट पॉइंट और ये पॉइंट और एंगल को आप कर दीजिए सिमेट्री ताकि हमारा डिस्टर्ब ना हो पार्ट। उस पार्ट के बाद आप यहाँ से इसको सिलेक्ट करिए, इसकी एक्सिस, इसका डायमेंशन दे दीजिए आप यहाँ से 36, इस पार्ट का डायमेंशन भी 36, एंटर। और इन दोनों बीच के पार्ट का जो एंगल है वो ऑलरेडी दिया हुआ है 75 और इस पार्ट का रेडियस दिया हुआ है 10, देन एंटर। इस पार्ट को हम ड्रॉ कर चुके हैं और यहाँ जाने के बाद आप यहाँ से लीजिए इरेजर मतलब रबड़ और यहाँ से आप इसको इरेज कर दीजिए। तो आपका जो ऊपर वाला पार्ट भी है वो ऑलरेडी ड्रॉ हो चुका है। अब आप इसको चेक करेंगे यहाँ से तो आपने इतना पार्ट को ड्रॉ कर लिया है। अब इसको हमको इस यहाँ से मल्टी सेक्शन सॉलिड कमांड लगाना है। तो यहाँ से आप जाइए CATIA में और CATIA में जाने के बाद अब इस कमांड का यूज करेंगे मल्टी सेक्शन सरफेस कमांड। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ड्रॉ हो जाएगा, लेकिन इसको हमको एक गाइड लेना पड़ेगा। तो आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करिए और लाइन ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ दीजिए फर्स्ट पॉइंट इस पॉइंट में और यहाँ से आप दीजिए सेकेंड पॉइंट, देन ओके कर दीजिए। तो आप ये गाइड हो जाएगा, मतलब कि इसको किस तरीके से कर्व से जोड़ना है। इसको जोड़ने के बाद यहाँ से नॉर्मली मैं थोड़ा इसको जूम कर लेता हूँ और यहाँ रखते हैं। जूम करने के बाद जो हमारा ये पार्ट है, अब यहाँ से हम लगाएंगे multi section surface command. First point को क्लिक करिए, देन आप सेकंड पॉइंट को क्लिक करिए और यहाँ से आपको एक मेन जो हमारी बात है इसमें CATIA में हम ध्यान देते हैं, जो कि आप यहाँ से चेक करने के बाद देख सकते हैं, इसका जो क्लोजिंग पॉइंट है वो इधर है और इसका क्लोजिंग पॉइंट बाहर साइड जा रहा है और इसका इस साइड आ रहा है। तो आप इस पॉइंट को यहाँ से कर देंगे रिप्लेस इसके पॉइंट के साथ। अब आप देखेंगे तो इसके दोनों क्लोजिंग पॉइंट इस साइड आ रहे हैं, मतलब सही है। आप उसके बाद गाइड में क्लिक करिए और गाइड देने के बाद आप इस लाइन को ड्रॉ कर दीजिए, देन ओके प्रेस करिए। तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपका जो ये ऊपर वाला पार्ट है अल्टरनेटिव ड्रॉ हो चुका है। आप इसको यहाँ से घुमा के चेक कर सकते हैं। देन आप उसके बाद इस सेंटर प्लेन को सिलेक्ट करिए और यहाँ से चले जाइए आप स्केचर में। यहाँ से आप सिलेक्ट करिए इस पार्ट को और देन यहाँ से आप क्लिक करिए स्केचर में।
इस सेंटर प्लेन को सिलेक्ट करने के बाद आप स्केचर में जाइए और यहाँ से नॉर्मली इधर आ जाइए। अब यहाँ से हम देखेंगे अगले वाले पार्ट को। हमने इस पार्ट को ड्रॉ कर लिया है। इस पार्ट को ड्रॉ करने के बाद हम इस नीचे वाले पार्ट को ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ से आप नोटिस करेंगे कि जो ये हमारा प्लेन दिया है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो दिया है 250, मतलब ढाई सौ एम एम। अब यहाँ से जाने के बाद ढाई सौ दिया है, उसके बाद आप यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमारा 50 दिया हुआ है। तो हम पहले इस पार्ट को ड्रॉ कर लेते हैं। नेक्स्ट आप यहाँ जब नोटिस करेंगे तो इसका जो टोटल डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का वो है 108, और उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ 10 और यहाँ पर दिया हुआ 7.5 का रेडियस। तो हम पहले इस पार्ट को ड्रॉ कर लेते हैं। नॉर्मली पहले हम एक एक्सिस लेते हैं और इस जो हमारी एक्सिस है यहाँ से आने के बाद हम लेंगे इसको 250 एंटर। देन ये हमारी जो एक्सिस है ऑलरेडी ड्रॉ हो चुकी है। यहाँ से ड्रॉ होने के बाद हम एक लेंगे प्रोफाइल, और प्रोफाइल का जो हमारा डायमेंशन है वो है 108। 108 मतलब कि 54, 54 एंटर। 54 के बाद हम लेंगे 10, देन यहाँ पर क्लिक करेंगे 10 एंटर, और 10 लेने के बाद हम यहाँ से क्लिक करेंगे 7.5। आप यहाँ ने आप नोटिस क्या हुआ, इसके बाद दिया हुआ है 7.5 एंटर, और इतना ड्रॉ करने के बाद ये हमारा जब यहाँ से हमारा ब्लू टिक आएगा तब हम इसको छोड़ देंगे और यहाँ से हम करेंगे इस कमांड से बाहर आ जाएंगे। तो आप नोटिस करेंगे जो हमारा ये पार्ट है इतना बन चुका है। अब हम बनाएंगे इस वाले पार्ट को। तो जो हमारा ये पार्ट है इसका जो रेडियस है यहाँ भी सेम रेडियस है 195 और इस वाले पार्ट का रेडियस है 55। तो आप CATIA में जाएंगे, CATIA के अंदर आपको मिलेगा सर्कल कमांड के अंदर आपको मिलेगा 3 point arc starting with limits. तो फर्स्ट पॉइंट को सिलेक्ट करिए और अब यहाँ से आप इसका दे दीजिए रेडियस। तो आप इस पॉइंट से एक यहाँ से बना ड्रॉ करिए और एक और बनाइए आप फर्स्ट पॉइंट से इसको जोड़िए और यहाँ से आप जोड़िए इस पॉइंट को और यहाँ से आप इसको क्लिक करिए। देन इसके बाद यहाँ से आप नोटिस करेंगे कि जो ये पार्ट है यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो दिया हुआ है 50। तो यहाँ भी आप सेम करिए, 195 इसका रेडियस है और 55 इसका रेडियस है। तो हम CATIA में जाने के बाद यहाँ से डायमेंशन में जाने के बाद इसका जो रेडियस है वो देंगे 195, one nine, one nine five enter, और इस वाले पार्ट का जो रेडियस है वो हम देंगे 55। देन यहाँ से लेकर इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो दिया हुआ है 50, एंटर। तो ये हमारा जो पार्ट है वो ऑलरेडी पूरा ड्रॉ हो चुका है। उसके बाद हम इस पार्ट को रिवॉल्व करेंगे। रिवॉल्व करने के लिए आप जाएंगे वर्क बेंच से आउट होंगे तो आपका इस तरीके से ये पार्ट ड्रॉ हो जाएगा। ड्रॉ होने के बाद नॉर्मली इसको मैं अभी थोड़ा स्केचर टूल में जाते हैं यहाँ से, और इस पार्ट को हम यहाँ से फिक्स है ऑलरेडी, ठीक है, ओके। यहाँ से आने के बाद हम करेंगे रिवॉल्व कमांड, और रिवॉल्व कमांड अभी आप देख सकते हैं तो ये एक ही साइड का पूरा ड्रॉ हुआ है। आपको करना है दोनों साइड का, तो यहाँ से आप करेंगे एंगल 1 और एंगल 2 को कर देंगे आप 180, देन एंटर। तो ये हमारा पूरा जो है ऑलरेडी पैक हो चुका है और यहाँ से आप कर देंगे ओके। तो आप ये नोटिस करेंगे कि हमारा ये पूरा पार्ट ड्रॉ हो चुका है। अब हमको इसमें बनाना है स्टैंड, तो फिर से हम उसी सेंटर प्लेन को सिलेक्ट करेंगे और जाएंगे स्केचर टूल में, तो कुछ इस तरीके से आ जाएंगे। देन उसके बाद अब हम यहाँ से हम ड्रॉ करेंगे इस हैंडल को। हैंडल को ड्रॉ करने के लिए आप नॉर्मली क्या करेंगे, यहाँ से आप देखेंगे तो एक प्रोफाइल को नॉर्मली ड्रॉ कर लेते हैं। प्रोफाइल को ड्रॉ करने के बाद यहाँ से इसका एंगल दिया है 20, यहाँ से लेकर सेंटर एक्सिस से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस है वन जी वन वन नाइन, ऊपर से लेकर नीचे तक का डिस्टेंस है 71। यहाँ से हम नॉर्मली CATIA में जाते हैं। प्रोफाइल टूल को ओपन करने के बाद नॉर्मली एक हमको सिलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से, और जब ये 90 का एंगल बनाए तब आप इसको ऐसे कर लीजिए। देन यहाँ से आप प्रोफाइल टूल से आउट जाइए। अब उसके बाद क्या करना है अपने को, इसकी डायमेंशन देनी है। तो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट से लेकर इसके सेंटर पॉइंट तक का डिस्टेंस कितना है, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का डिस्टेंस जो है one one nine, one one nine enter. Then इसी पॉइंट का डिस्टेंस इस पॉइंट के अलोंग जो है वो दिया हुआ है 71 एंटर। यहाँ आप चेक कर सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक का 71 और यहाँ से यहाँ तक का है 119। देन इस जो लाइन का डिस्टेंस है वो है 77.5। देन आप यहाँ से CATIA में जाइए और यहाँ से आप पहले एक काम और कर लेते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कॉर्नर लगा हुआ फिलेट कमांड 25 का 2, मतलब यहाँ भी 25 और यहाँ भी 25 लगा हुआ है। तो यहाँ से जो 25 लगा हुआ है आप यहाँ लगाइए कॉर्नर कम फिलेट कमांड फर्स्ट सेकेंड, और इसके बीच का जो रेडियस है क्लिक कर दीजिए। कितना रेडियस है यहाँ पर 25 एंटर। देन सेम प्रॉब्लम आप यहाँ पे क्लिक करिए, फर्स्ट सेकेंड, देन इसका भी 25।
यहाँ भी आप क्लिक करिए 25 देन एंटर। तो आप ये देख सकते हैं 25 25 सिलेक्ट हो गया है। उसके बाद आप इस लाइन का जो डायमेंशन है वो पुटअप कीजिए 77.5, 77.5 एंटर। देन उसके बाद आप इस लाइन का एंगल और यहाँ से इस लाइन का एंगल यहाँ पर दिया हुआ है 20, यहाँ पर एंगल डालिए 20 एंटर। तो ये जो हमारा पूरा पार्ट है वो कुछ इस तरीके से ऑलरेडी हमने ड्रॉ कर लिया है। अब इस पार्ट को हमको कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर एक इलिप्स का डायमेंशन दिया हुआ है 12.5 और 5। तो ये हमारा मेजर एक्सिस है और ये हमारा माइनर एक्सिस है। तो यहाँ पर जाने के बाद हम एक लेंगे प्लेन। प्लेन लेने के लिए आप जाएंगे वर्क बेंच से, वर्क बेंच में और यहाँ पर आप करेंगे प्लेन को सिलेक्ट। प्लेन को सिलेक्ट करने के बाद आप जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एंगल टू नॉर्मल कर्व और उसके बाद आप इस एक्सिस को सिलेक्ट करिए और यहाँ से आप करिए पॉइंट में क्लिक। नॉर्मली अगेन आप प्लेन में जाइए और यहाँ से आप सिलेक्ट करिए angle to normal to plane first point और यहाँ से आप क्लिक करिए सेकंड पॉइंट में। तो यहाँ आप एक प्लेन आपका ड्रॉ हो चुका है। देन आप इस प्लेन में सिलेक्ट करने के बाद जाइए स्केचर टूल में और स्केचर टूल में जाने के बाद आप यहाँ जाइए इलिप्स में और इलिप्स लेने के बाद आप क्लिक करिए इसके सेंटर पॉइंट में। सेंटर पॉइंट में क्लिक करने के बाद इसका मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस देना है। तो मेजर एक्सिस यहाँ पर दिया हुआ है 12.5 टैब 5, देन यहाँ पर आप इसको नॉर्मली कर दीजिए ड्रॉ। तो ये हमारा पार्ट ऑलरेडी ड्रॉ हो चुका है। अभी हमारा मेजर फिक्स नहीं हुआ, 5 एंटर। देन ये आपका पार्ट ऑलरेडी ड्रॉ हो चुका है। वर्क बेंच से आप बाहर जाइए और इस पार्ट को आप यहाँ कर दीजिए स्वीप। स्वीप करने के लिए हम जाएंगे स्वीप कमांड में और यहाँ से आप देख सकते हैं स्वीप कमांड हमारा ये है। क्लिक करने के बाद आप इसको फर्स्ट हमने क्लिक कर दिया और इसके पाथ में क्लिक करिए तो ऑलरेडी पाथ में हो गया गाइड और एंटर। तो आप ये देख सकते हैं ये हमारा पार्ट ऑलरेडी ड्रॉ हो चुका है। इस पार्ट को ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ लगा सकते हैं फिल कमांड। यहाँ से आप लगाइए इंटरसेक्ट फर्स्ट सेकेंड। तो अब आप इसमें नोटिस जब करेंगे, अंदर से देखेंगे जब आप इस पार्ट को, तो ये जो पार्ट है हमारा, ये पार्ट हमारा अंदर आ रहा है। तो आप इस पार्ट में क्लिक करिए, तो आप देख सकते हैं जो हमारा पार्ट है, ये पार्ट ऑलरेडी हमारा ड्रॉ हो चुका है। तो इस पार्ट को ड्रॉ करने के लिए यहाँ पर आप फिर इन प्लेन में सिलेक्ट करने के बाद नॉर्मली यहाँ से इन तीनों प्लेन को आप सिलेक्ट करिए और यहाँ से आप कर दीजिए हाइड। तो आपके प्लेन पूरा आप सिलेक्ट करने के बाद इनको आप कर सकते हैं हाइड। तो यहाँ से आपका जो नॉर्मली है वो शो होने लगेगा।